Hello friends, welcome to my YouTube channel DP educare. दोस्तों, आज से हम लोग फिर से करंट अफेयर्स की कक्षाएं प्रारंभ कर रहे हैं। बीच में कुछ व्यवधान की वजह से, समय ना होने की वजह से रुक गई थी, लेकिन अब हम कंटिन्यू कर रहे हैं करंट की कक्षाओं को। ठीक है, अब आपको डेली या फिर एक दिन छोड़ करके करंट अफेयर्स का एक वीडियो मिलता रहेगा। साथ में जल्दी ही करंट अफेयर्स की आपको सीरीज भी मिलने वाली है यहीं पर यूट्यूब पर वीडियो के माध्यम से। जैसे आपने हिंदी की सीरीज हल की थी, जीएस की की थी, ठीक है, तो हिंदी की थी देखिए तीस सीरीज आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं, पाँच पाँच सीरीज हर टॉपिक की। जीएस की भी काफ़ी सीरीज हुई हैं, उनको भी हम कंटिन्यू करेंगे। और अब करंट अफेयर्स की टेस्ट सीरीज भी आपकी ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्टार्ट की जाएगी, जो कि पूरी तरह निःशुल्क होगी। जिस तरह से आपने हिंदी की दी थी, जीएस की दी थी, वैसे ही आप करंट अफेयर्स की टेस्ट सीरीज दे पाएंगे। ठीक है, और समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2021 के लिए, जिसका एग्जाम 5 दिसंबर 2021 को है, प्रारंभिक परीक्षा है, उसके लिए टेस्ट सीरीज बस दो चार दिन में स्टार्ट होने वाली है। आप लोग को नोटिफिकेशन दिया जाएगा यूट्यूब के माध्यम से या हमारे ग्रुप में या टेलीग्राम पर या व्हाट्सएप पर, हर जगह आपको सूचना दे दी जाएगी कि RO/ARO 2021 के लिए प्रारंभिक परीक्षा के लिए जीएस और हिंदी की टेस्ट सीरीज प्रारंभ हो गई है। टेस्ट सीरीज पूरा विस्तार से होगी, करीब 40 से 45 सीरीज आपको मिलेंगी, जिसमें महत्वपूर्ण भूमिका होगी करंट अफेयर्स की। करंट की 15 से 20 सीरीज अकेले होंगी, जीएस की होगी, हिंदी की होगी, जनगणना, बजट, इकोनॉमिक सर्वे, सबकी अलग-अलग सीरीज होंगी। ठीक है, तो वो आपको मिलेगी। लगभग 4000 से 4500 क्वेश्चन आपको RO/ARO की सीरीज में उपलब्ध कराए जाएंगे। अगर आपने इतने क्वेश्चन अगर दो तीन बार रिवाइज कर लिए तो मुझे लगता है कि आपका बहुत सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। साथ में उन प्रश्नों की आपको व्याख्या भी मिलेगी। ठीक है, तो बस थोड़ा सा धैर्य और रखिए, चूंकि आप लोग बहुत परेशान हैं, बहुत डिमांड हो रही, बार बार मैसेज आ रहे, कॉल्स आ रहे, सर सीरीज कब स्टार्ट होगी। तो बिल्कुल बस इंतजार की घड़ियां खत्म हैं, दो चार दिन इंतजार और करिए। सीरीज बिल्कुल फाइनल स्टेज में है, टाइप हो रही है, करेक्शन हो रहा है, और जैसे ही करेक्ट होकर आ जाती है वैसे आप लोग को उपलब्ध करा दी जाएगी। ठीक है, सूचना आपको दी जाएगी। पीसीएस की सीरीज चल रही है तो उसे आप अभी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, पीसीएस की सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, जो 24 अक्टूबर को आपका एग्जाम है पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा का, तो वहाँ पर पूरी सीरीज चल रही है। साथ में हमारे RO/ARO और पीसीएस के लिए जीएस और सामान्य हिंदी के पूरे नोट्स बन करके तैयार हो गए हैं, long notes, short notes, Hindi, current affairs. Current आपको सितंबर 2020 से लेकर के नवंबर 2021 तक का पूरा करीब 13-14 महीने का दिया जाएगा, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। पूरा वीकली मंथली करंट अफेयर्स आपको मिलेगा, पूरा जीएस कंप्लीट मिलेगा, लॉन्ग नोट, शॉर्ट नोट, साथ में यूपी स्पेशल, जनगणना, बजट, इकोनॉमिक सर्वे, जो करंट के डेटा हैं, जैसे कि आपका अनाज है, फल है, सब्जी है, उत्पादन है, खनिज है, ये सब। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, इस नंबर पर जाना है six three Nine three three five zero seven six nine, ठीक है। इस नंबर पर आपको नोट्स लिख करके या फिर टेस्ट सीरीज लिख करके व्हाट्सएप कर देना है, जहां पर आपको ग्रुप में जुड़ने की प्रक्रिया बताई जाएगी कि कैसे आपको नोट्स मिल सकते हैं या कैसे आप हमारी टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो इस नंबर पर नोट्स लिख करके या फिर टेस्ट सीरीज लिख करके व्हाट्सएप करिए, जो भी आपको चाहिए वहां पर आपको पूरी सूचना दी जाएगी। इस नंबर पर आप सुबह 10 बजे से लेकर के शाम को 6 बजे तक कॉल करके पूछ सकते हैं, इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, अपनी क्वेरी कर सकते हैं, अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो फिर शुरुआत करते हैं हम लोग आज के करंट अफेयर्स की, जो आज का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और यहाँ पर जो भी करंट अफेयर्स है हम बहुत इंपॉर्टेंट छांट छांट करके लाते हैं। हालांकि जो हमारा करंट अफेयर्स वाला ग्रुप है तो वहाँ तो आपको पूरा करंट मिल रहा है, वहाँ पर वीकली मंथली आपको पीडीएफ मिल रही है, ठीक है, पूरी विस्तार से लिखी हुई प्रिंटेड, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है, ये वीडियो में हम इतना महत्वपूर्ण है चूंकि वीडियो में बहुत सारी बातों को शामिल नहीं कर सकते हैं, वीडियो में सिर्फ उन्हीं बातों को हम शामिल कर सकते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो उसमें से जो भी बहुत महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स होता है उसको हम वीडियो में कवर करते हैं, ठीक है। तो ये आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी टॉपिक जो भी यहाँ पर लिखे हैं बहुत इंपॉर्टेंट, आप देखें खुद ही कि यहाँ से प्रश्न अक्सर बनते हैं, ठीक। इस तरह से आपको जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे उन सभी का वीडियो आपको इसी तरह से मिलता रहेगा। बस आप लोग जुड़े रहिए, देखते रहिए। साथ ही अपना एक नोट्स बना लीजिए करंट अफेयर्स का, जिसमें हम जो भी पढ़ाते हैं जो यहाँ पर लिखा है इसको नोट कर लीजिए। साथ में इसके अलावा जो भी और हम बताएंगे उसको भी आप नोट करते चलें, ताकि परीक्षा के टाइम पर आप उसको प्रॉपर तरीके से रिवाइज कर सकें, क्योंकि परीक्षा के टाइम पर रिविजन की बहुत आवश्यकता होती है, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं। जलगांव केला, ये आपको पता होना चाहिए कि महाराष्ट्र में एक जिला है जिसका नाम है जलगांव, ठीक है। तो वहाँ पर जो केले का उत्पादन होता है, केला वहाँ का बहुत फेमस है, बहुत अच्छा है, और उस केले में बहुत सारे मिनरल्स और फाइबर पाए जाते हैं, ठीक है। तो हाल ही में इसको जो है दो हज़ार सोलह, हाल ही में नहीं बल्कि 2016 में इसको जीआई टैग दिया गया था, ठीक है। जीआई टैग क्या है, एक भौगोलिक संकेतक होता है, जियोग्राफिकल इंडिकेटर बोलते हैं, ठीक है। यानी कि अगर कोई किस्म किसी वो कोई कोई भी चीज़ हो सकती है, खाने पीने को हो सकती है, नक्काशी, कपड़े, मतलब कुछ भी एनीथिंग हो सकता है। अगर किसी चीज़ का फेमस है कहीं पर, किसी क्षेत्र का, किसी जिले का, किसी प्रदेश का, ठीक है, तो उसको जीआई टैग दिया जाता है, ठीक है। जीआई टैग क्या होता है, मतलब कि उस वस्तु को मतलब ये संकेत प्रदान करता है कि ये अपने आप में श्रेष्ठ है, इससे अच्छा कुछ नहीं, ठीक है। तो जलगांव केले को 2016 में जीआई टैग दिया गया था। तो हाल ही में जलगांव केले का निर्यात कहां पर किया गया, दुबई में किया गया, ठीक है। यानी कि दुबई में भी इसकी डिमांड हो गई है, तो दुबई में इसका निर्यात किया गया, इसलिए अभी चर्चा का विषय रहा है। और एक इसे महाराष्ट्र में पाई जाती है, और ये फाइबर और मिनरल युक्त, यानी कि इसमें कई सारे फाइबर्स और मिनरल्स इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये था इंपॉर्टेंट टॉपिक की जो है जलगांव केला अभी हाल ही में इसका जो वो इसको भेजा गया है कहाँ पर, दुबई में भेजा गया, ठीक है।
ये थोड़ा सा माइक गड़बड़ कर रहा है। चलिए अगला है सीएम राइज स्कूल योजना। इसकी घोषणा मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा की गई है। इसमें क्या होगा, इस योजना के प्रथम वर्ष में 350 स्कूलों का चयन किया जा रहा है। इसमें ट्राइबल और दूरस्थ क्षेत्रों सहित सभी क्षेत्र के विद्यालय शामिल किए जाएंगे। ठीक है, ट्राइबल यानी कि जो जनजातीय क्षेत्र हैं या जो दूरस्थ क्षेत्र हैं जहां पर शिक्षा नहीं है, विद्यालय नहीं है, ठीक है, तो उसमें उन क्षेत्रों को शामिल किया जा रहा है। इसका मकसद क्या होगा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत शिक्षा के क्षेत्र में परिवर्तन करने की पहल। ठीक है, जो भी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है तो मतलब उस शिक्षा को उन लोगों तक भी पहुंचाना जहां तक अभी तक शिक्षा नहीं पहुंच सकी है या जो लोग अभी शिक्षा से वंचित हैं। ठीक है, तो उन लोगों तक भी शिक्षा को पहुंचाना इसका प्रमुख उद्देश्य होगा। ट्राइबल और दूरस्थ क्षेत्रों को इसमें मूल रूप से शामिल किया जाएगा। चूंकि आप देखते हैं मध्य प्रदेश में ट्राइबल एरिया बहुत ज़्यादा है, जनजातीय इलाके बहुत ज़्यादा हैं जहां पर अभी भी शिक्षा के केंद्र उपलब्ध नहीं हैं। नेक्स्ट है पाइन आइलैंड ग्लेशियर। यह अंटार्कटिका की सबसे बड़ी बर्फ धाराओं में से एक है। हाल के अध्ययन के अनुसार यह तेजी से टूट रहा है। ठीक है, ये पाइन आइलैंड है, कहाँ पर है, ये अंटार्कटिका में है। ठीक है, एक आइलैंड बर्फ का बड़ा ग्लेशियर है। ठीक, तो ये टूट रहा है, ऐसा अध्ययन किया गया है कि ये बहुत तेजी से टूट रहा है। अगर ये टूटता है तो इसके पिघलने से समुद्र स्तर में 0.5 मीटर या फिर 1.6 फीट की वृद्धि हो सकती है। यानी कि समुद्र का जल स्तर 0.5 यानी कि आधा मीटर या कह लें कि लगभग 1.6 यानी लगभग डेढ़ फीट ऊंचा हो सकता है। ठीक है, तो ये अंटार्कटिका में ग्लेशियर है, काफ़ी बड़ा ग्लेशियर है, तो ये पिघल रहा है, ऐसा अध्ययन में आया है। नेक्स्ट है वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021। ठीक है, ये जो दानदाताओं के जो सबसे दानदाता देश कौन है, दानकर्ताओं की सूची, तो इसमें भारत को चौदहवां स्थान मिला हुआ है। ठीक है, भारत चौदहवें स्थान पर है, टॉप ट्वेंटी में इसने अपने स्थान बनाया है। टॉप थ्री है, इंडोनेशिया पहला है, केन्या दूसरा और नाइजीरिया आपका तीसरा है। ठीक है, तो ये वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में यानी कि विश्व दानदाताओं की सूची कह लें इसको। नेक्स्ट है कुरवई खेती सब्सिडी योजना। ये तमिलनाडु के सरकार के द्वारा हाल ही में प्रारंभ की गई है और कुरवई का मतलब होता है अल्पकालिक, ठीक है, यानी कि शॉर्ट टर्म, जो अल्पकालिक फसलें हैं उनको कुरवई कहा जाता है। तो कुरवई खेती सब्सिडी योजना प्रारंभ की गई है तमिलनाडु सरकार के द्वारा। इसका उद्देश्य ये होगा कि कावेरी डेल्टा क्षेत्र में कुरवई खेती में शामिल किसानों को उपकरण संबंधी सब्सिडी, पानी के लिए मशीनरी एवं अन्य आर्थिक सुविधाएं प्राप्त कराई जाएंगी। यानी कि जो किसान कुरवई खेती से जुड़े हुए हैं, अल्पकालिक खेती योजना से जुड़े हुए हैं, तो उनको जैसे उससे संबंधित उपकरण है या कुछ मशीनरी है <clears throat> या सिंचाई के संसाधन है या जो भी अन्य चीज़ें इस खेती में लगती हैं, तो उसके लिए इनको आर्थिक सहायता या फिर सब्सिडी उपलब्ध कराई जाएगी। ठीक है, कहाँ पर? तमिलनाडु में।
नेक्स्ट है सातवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, ये 21 जून 2021 को मनाया गया है और इसकी थीम थी योगा फॉर वेलबींग। बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर यही पूछा जाता है कि इस वर्ष के अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम क्या थी, याद रखिएगा योगा फॉर वेलबींग। और योगा एक भारतीय विरासत है, इस अभियान के तहत संस्कृति मंत्रालय योग दिवस मना रहा है, ठीक है। यानी जो भारत का जो भारतीय संस्कृति मंत्रालय है वो योग एक भारतीय विरासत है अभियान के तहत इस योग दिवस को मना रहा है, ठीक है। तो दोनों चीजें रखिएगा, योगा फॉर वेलबींग ये थीम है और योग एक भारतीय विरासत है इस ये अभियान का नाम है। और हमारा जो संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार का वो इस अभियान के तहत इस योग दिवस को मना रहा है, यानी 2021 वाले योग दिवस को, ठीक है। इस अभियान के तहत 75 सांस्कृतिक स्थलों को योग दिवस के लिए चुना गया, ठीक है। यानी कि पूरे देश भर में 75 सांस्कृतिक स्थल चुने गए थे जहां पर ये योग दिवस का मतलब आयोजन किया गया था। किस अभियान के तहत? योग एक भारतीय विरासत है इस अभियान के तहत। नेक्स्ट है विश्व के सबसे ताकतवर चुंबक का निर्माण तो फ्रांस में किया जा रहा है, यानी सबसे बड़ा ये ताकतवर चुंबक होगा, ठीक है। फ्रांस में एक मशीन तैयार हो रही है जिसे धरती का सूर्य, धरती का सूर्य कहा जाएगा, जो फ्यूजन एनर्जी तैयार करेगी, यानी जो मशीन एक बनाई जा रही है इसमें इतना बड़ा चुंबक होगा कि इसे धरती का सूर्य कहा जाएगा, ठीक है। और ये चुंबक इतना भारी होगा, इतना सक्षम होगा कि हवाई जहाज को भी ऊपर उठा सकता है, ठीक है। चुंबक क्या होता है, मान लो ये कोई लोहे की चीज़ है, ठीक है, चुंबक हम ऐसे करते हैं ना, ऐसे पास में लाते हैं तो क्या करता है, चुंबक अगर हैवी है और लोहा अगर कमज़ोर है, मतलब कम वजन है, चुंबक का वजन ज़्यादा है, तो ऐसे वो खींच लेता है, ठीक है। तो अगर ये मान लो हवाई जहाज़ है और चुंबक इतना बड़ा होगा, इतना शक्तिशाली होगा कि अगर ऐसे हवाई जहाज़ के पास लाएं तो वो ऐसे चिपका के हवाई जहाज़ को ऊपर उठा लेगा, इतना शक्तिशाली चुंबक होगा, ठीक है। इसीलिए इसको धरती का सूर्य कहा जाता है, क्योंकि सूर्य अपनी ओर सबकी ओर, सबको जो अपनी ओर खींचता है ना, इसलिए। और ये चुंबक हवाई जहाज़ को उठाने में सक्षम इतना बड़ा होगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट है, भारत ने गहरे समुद्री मिशन की घोषणा की है, यानी कि समुद्र की गहराइयों में जाया जाएगा जहां पर मौजूद मिनरल्स की जानकारी जुटाई जाएगी। यानी कि अभी कुछ रिसर्च हुए तो पता चला है कि समुद्र के लगभग 6000 मीटर की नीचे 6000 मतलब कुछ जो है मिनरल्स वगैरह हैं, खनिज हैं, तो उनकी जानकारी जुटाने के लिए भारत ने एक गहरे समुद्री मिशन की घोषणा की है कि समुद्र की गहराई में जाया जाएगा और वहाँ पर जो भी मिनरल्स हैं, जो भी खनिज मौजूद हैं, उनकी जानकारी इकट्ठा की जाएगी, ठीक। कहाँ पर? समुद्र में 6000 मीटर कई प्रकार के खनिज हैं, ऐसा हाल के रिसर्चों से पता चला है।
नेक्स्ट है युवा शक्ति कोरोना मुक्त अभियान। ये मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा प्रारंभ किया गया है, यानी कि कोविड 19 महामारी पर लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए। मध्य प्रदेश सरकार ने जो कोविड नाइन्टीन महामारी थी इस पर लोगों में जागरूकता बढ़े ताकि वो अपना बचाव कर सकें, इस बीमारी से दूर रह सकें, महामारी से दूर रह सकें। इसका उद्देश्य ये होगा कि कॉलेज के शिक्षकों व छात्रों को कोविड नाइन्टीन संक्रमण के प्रति जागरूक करना, ठीक है, यानी कि जो कॉलेज में जो शिक्षक हैं और छात्र हैं उनको कोविड के प्रति जागरूकता प्रदान करना, ये इसका मूल उद्देश्य होगा, ठीक है। इसके बाद कुछ वन लाइनर जो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो हमने यहाँ पर लिखे हुए हैं, इनको देख लेते हैं। सीबीआई के नए प्रमुख कौन बने हैं? सुबोध कुमार जायसवाल को सीबीआई का यानी कि भारतीय अन्वेषण ब्यूरो का नया प्रमुख बनाया गया है। पुलिस में ट्रांसजेंडरों की भी भर्ती को मंजूरी दे दी है। ये उड़ीसा ऐसा राज्य है जिसने हाल ही में पुलिस में अब ट्रांसजेंडर भी भर्ती हो सकेंगे। Mahmood Jamal Canada supreme court के जज बनाए गए हैं, ये भारतीय मूल के, याद रखिएगा, कनाडा में सुप्रीम कोर्ट के जज बने कौन? महमूद जमाल, ये भारतीय मूल के हैं, ठीक है। विनेश फोगाट, ये पोलैंड ओपन 2021 में इन्होंने हाल ही में स्वर्ण पदक जीता है तिरपन किलो वर्ग में, ठीक है। ये भारत वो कुश्ती वाले हैं ना, कुश्ती लड़ती हैं विनेश फोगाट जो हरियाणा की हैं, आपने देखा वो जो फिल्म बनी थी आपको दंगल वाली, तो उनकी बहन थी वो, है ना। तो और अगला है सत्या नडेला, माइक्रोसॉफ्ट के ये नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। इब्राहिम राइसी, ये ईरान के नए राष्ट्रपति बने हैं। इन्होंने हसन रूहानी का स्थान लिया है। हसन रूहानी काफ़ी समय से विराजमान थे, अब वो बदल गए हैं। तो इब्राहिम राइसी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चूँकि ईरान से हमारे संबंध ठीक ठाक हैं, ये आते रह भी रहते हैं हसन रूहानी भारत में, तो थोड़ा सा देख लीजिएगा इसको। ऑपरेशन ओलिविया ये भारतीय तटरक्षक बल के द्वारा चलाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि ऑलिव रिडले कछुओं की रक्षा करने, ठीक है। ऑलिव रिडले क्या है? ये कछुओं की एक प्रजाति है, तो इसकी रक्षा के लिए ऑपरेशन ओलिविया भारतीय तटरक्षक बल द्वारा चलाया जा रहा है, ठीक है। तो ये था आज का करंट अफेयर्स। उम्मीद करता हूं आपने इसको नोट कर लिया होगा। आगे भी आपको इसी तरह से वीडियो मिलते रहेंगे, उनको भी नोट करते रहिएगा। परीक्षा के टाइम पर तक आपके पास बहुत सारा करंट अफेयर्स हो जाएगा, उसी को बार बार रिवाइज करिएगा, ठीक है। और बेहतर अगर आपको करंट चाहिए, पूरा लिखा हुआ चाहिए, प्रिंटेड चाहिए, तो फिर आप हमारे करंट वाले ग्रुप से जुड़ सकते हैं। इस नंबर पर संपर्क करिए, करंट अफेयर्स लिख करके मैसेज कर दीजिए, तो आपको ग्रुप में जुड़ने की प्रक्रिया बता दी जाएगी, ठीक है। बाकी करंट की सीरीज भी आपको जल्दी ही उपलब्ध हो जाएगी। मिलता हूँ अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।